नमस्कार, राजेश सर क्लासेस में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं सर्वनाम की परिभाषा उदाहरण सहित बताऊंगा। तो देखिए सर्वनाम की परिभाषा। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, वह, हम, उसका, आप, मुझे आदि। निसंज्ञा के स्थान पर इस्तेमाल होने वाले शब्द ही क्या कहलाते हैं? सर्वनाम। जैसे मैं, तुम, वह, हम, उसका, आप, मुझे आदि। अब देखिए सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ। तो सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ होता है सभी का नाम, अर्थात ये शब्द किसी व्यक्ति विशेष के लिए प्रयुक्त न होकर सबके लिए प्रयुक्त होते हैं। जैसे वह शब्द का प्रयोग सभी व्यक्तियों के लिए होता है, यह किसी व्यक्ति विशेष का नाम नहीं है। सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ होता है सभी का नाम, अर्थात ये शब्द किसी व्यक्ति विशेष के लिए प्रयुक्त नहीं होते बल्कि सबके लिए प्रयुक्त होते हैं। जैसे शब्द वह है का प्रयोग सभी व्यक्तियों के लिए होता है, यह किसी व्यक्ति विशेष का नाम नहीं है। अब प्रश्न उठता है कि सर्वनाम की आवश्यकता क्यों पड़ती है? सर्वनाम की आवश्यकता क्यों पड़ती है? तो देखिए सर्वनाम की आवश्यकता क्यों पड़ती है उदाहरण के द्वारा स्पष्ट हो जाएगा। यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं। मोहन शहर से आ रहा है, मोहन अपना सामान भी साथ ला रहा है, मोहन के पिता भी शहर से आ रहे हैं। मोहन संज्ञा है जिसका प्रयोग बार-बार हो रहा है इन वाक्यों में, तो व्याकरण के दृष्टि से तो ये सही है, लेकिन रुचिकर नहीं है। तो इसको रुचिकर बनाने के लिए संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम का प्रयोग होगा तो ये रुचिकर आकर्षक लगेगा। तो देखा जाए, मोहन शहर से आ रहा है, वह अपना सामान भी साथ ला रहा है, उसके पिता भी वहाँ से आ रहे हैं। अब देखिए इस मोहन की जगह वह प्रयोग हुआ और इस मोहन की जगह उसके प्रयोग हुआ, यानी ये संज्ञा की जगह वह और इस संज्ञा की जगह उसके, और इस शहर की जगह वहाँ सर्वनाम का प्रयोग किया गया, तो वाक्य का आकर्षण बढ़ गया। अब हो गया मोहन शहर से आ रहा है, वह अपना सामान भी साथ ला रहा है, उसके पिता भी वहाँ से आ रहे हैं। नमस्कार। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल को। नमस्कार।